जोहार, मैं @AnandKumar और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, कांग्रेस की दूसरी सूची जारी होने के बाद इंडिया अलायंस दरकता हुआ नजर आ रहा है। कांग्रेस ने विश्रामपुर से उम्मीदवार उतार दिया है और राजद ने पहले से यहां उम्मीदवार की घोषणा कर रखी है। इसके अलावा कहा जा रहा था कि वाम दलों का भी इंडिया अलायंस में शेयर रहेगा, लेकिन माले में पेंच फंस गया है और कांग्रेस की जो दूसरी सूची जारी हुई है उसमें बरही से मौजूदा विधायक उमाशंकर अकेला का टिकट कट गया है। वहां अरुण साहू को कांग्रेस ने उतारा है, बरही की सीट है। और ईडी के मामले में फंसे पूर्व मंत्री आलमगीर आलम की पत्नी निशत आलम को टिकट दिया गया है। कांके से कांग्रेस ने सुरेश बैठा को और डाल्टनगंज से के एन त्रिपाठी को प्रत्याशी बनाया है, लेकिन धनबाद और बोकारो की हाई प्रोफाइल सीटें अभी भी होल्ड पर हैं, वहां उम्मीदवार अभी तय नहीं किए जा सके हैं। दोस्तों, कांग्रेस ने अपने प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी कर दी है। कांग्रेस की सूची के बाद इंडिया गठबंधन दरकता हुआ नजर आ रहा है। पलामू की विश्रामपुर सीट से राजद और कांग्रेस दोनों ने प्रत्याशी उतार दिया है। राजद ने विश्रामपुर से राम नरेश सिंह को उम्मीदवार बनाया है, जबकि 24 अक्टूबर को कांग्रेस ने यहां से सुधीर कुमार चंद्रवंशी को उम्मीदवार बनाने की घोषणा कर दी। राम नरेश सिंह ने अपना नामांकन भी दाखिल कर दिया है। उधर इंडिया गठबंधन में अब तक माले का पेच भी नहीं सुलझ सका है। प्रभात खबर की रिपोर्ट है कि माले ने राजधनवार से राजकुमार यादव और निरसा से अरूप चटर्जी को मैदान में उतार दिया है। माले के दोनों उम्मीदवारों ने गुरुवार को पर्चा भी भर दिया। माले राजधनवार को लेकर अड़ा है। वहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा ने भी वहां प्रत्याशी उतार दिया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने निजामुद्दीन को प्रत्याशी बनाया है। दोनों ही दल अपने राजनीतिक समीकरणों का हवाला देकर समझौते के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं। राजधनवार में फ्रेंडली फाइट नहीं हो पाया तो माले जमुआ से भी उम्मीदवार उतार देगा। ऐसे में गठबंधन का ताना बाना बिगड़ सकता है। इसके बाद इंडिया गठबंधन में झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस की सीटें बढ़ सकती हैं। कांग्रेस फिर बगोदर से भी उम्मीदवार उतार देगी, ऐसी संभावना बन रही है। कांग्रेस को बगोदर से भी उम्मीदवार की तलाश है। दोस्तों, कांग्रेस की जो दूसरी सूची जारी हुई उसमें 7 नाम घोषित किए हैं और इस सूची ने सबको चौंकाया है।
बरही से सिटिंग विधायक उमाशंकर अकेला का टिकट काट दिया गया है। उनकी जगह पार्टी ने नए चेहरे अरुण साहू को बरही से मौका दिया है। बरही विधानसभा के लिए 25 अक्टूबर को यानी आज नामांकन की आखिरी तिथि है। साहू आज ही नामांकन दाखिल करेंगे। इधर धनबाद और बोकारो की सीटें होल्ड पर रख दी गई हैं। जेल में बंद पूर्व विधायक दल के नेता आलमगीर आलम की पत्नी निशत आलम को टिकट मिला है। पहली सूची में कांग्रेस ने 21 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की थी। उस सूची में किसी सिटिंग विधायक का टिकट नहीं काटा गया था। पार्टी ने जातीय समीकरण साधने को लेकर विश्रामपुर से सुधीर चंद्रवंशी और पांकी से लाल सूरज को टिकट दिया है, यानी पांकी से इस बार विदेश सिंह के बेटे बिट्टू सिंह का टिकट कट गया है। डाल्टनगंज से पार्टी ने पूर्व मंत्री केएन त्रिपाठी पर ही भरोसा जताया है। केएन त्रिपाठी ने 24 अक्टूबर को निर्दलीय नामांकन भर दिया था, लेकिन अब वे कांग्रेस के आधिकारिक उम्मीदवार होंगे। इधर सरायकेला की हाई प्रोफाइल सीट की बात करें, जहां से पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा छोड़कर भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, वहां पर झारखंड मुक्ति मोर्चा ने गणेश महाली को उतारा है, जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से दो बार चुनाव लड़ चुके हैं और चंपई सोरेन से पहली बार तो बहुत कम वोटों से हारे थे। 2019 में हार का अंतर 15,000 वोटों के आसपास रहा था। महाली ने अभी दो दिन पहले ही भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। उधर झारखंड मुक्ति मोर्चा ने खूंटी की सीट से भी अपना प्रत्याशी बदल दिया है। 23 अक्टूबर को जेएमएम की जो सूची जारी हुई थी उसमें खूंटी से स्नेहलता कंडुलना को उम्मीदवार बनाया गया था, लेकिन 24 अक्टूबर को उनकी जगह राम सूर्य मुंडा को टिकट दे दिया गया और इसके साथ ही झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अब तक 42 प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। हालांकि जामा सीट अभी भी होल्ड पर रखी गई है। जामा में भारतीय जनता पार्टी की पूर्व विधायक और पूर्व मंत्री लुइस मरांडी जेएमएम में शामिल हुई थी। उम्मीद थी कि झारखंड मुक्ति मोर्चा उन्हें ही उम्मीदवार बनाएगा, लेकिन उनका विरोध हो गया है और इसके चलते जामा की सीट अभी भी होल्ड पर है। झारखंड मुक्ति मोर्चा की ओर से बताया गया है कि एक दो दिनों में जामा सीट से भी प्रत्याशी घोषित कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि संथाल परगना की सीटों पर 20 नवंबर को मतदान होना है। जहां तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, टुंडी और बरहेट की दो सीटें अभी भी होल्ड पर हैं। वहां बीजेपी ने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा नहीं की है। बरहेट सीट से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन उम्मीदवार हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने अब तक फैसला नहीं किया है कि वहां से उनके मुकाबले किसको उतारा जाएगा। पार्टी को किसी मजबूत चेहरे की तलाश है ताकि वो हेमंत सोरेन को कड़ी टक्कर दे सके और ऐसी संभावना जताई जा रही है कि पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को सरायकेला के अलावा बरहेट की सीट से भी उतारा जा सकता है। वहीं टुंडी की सीट पर कहा जा रहा है कि यहां से आजसू के सुप्रीमो सुदेश महतो चुनाव लड़ना चाहते हैं तो अगर सुदेश महतो टुंडी से भी चुनाव लड़ने का फैसला करते हैं तो वे भी दो सीटों से चुनाव लड़ेंगे, सिल्ली और टुंडी से। और अगर सुदेश महतो वहां से चुनाव नहीं लड़ते हैं तो भारतीय जनता पार्टी उम्मीदवार देगी। लेकिन अगर सुदेश महतो टुंडी की सीट से चुनाव लड़ने का फैसला करते हैं तो इस तरह आजसू के पास 11 सीटें हो जाएंगी। उधर जेएलकेएम पार्टी के सुप्रीमो जयराम महतो ने घोषणा कर रखी है कि अगर सुदेश महतो मांडू से चुनाव लड़ते हैं तो वे भी उनके मुकाबले चुनाव लड़ेंगे। जयराम महतो फिलहाल डुमरी की सीट पर चुनाव लड़ रहे हैं। उन्होंने 24 अक्टूबर को अपना नामांकन भी दाखिल कर दिया है। तो कुल मिलाकर झारखंड का चुनावी रण दिलचस्प होता जा रहा है और जहां एक तरफ एनडीए अपने प्रत्याशियों के नाम की घोषणा के बाद भाजपा कार्यकर्ताओं और टिकट चाहने वाले नेताओं की नाराजगी और असंतोष का सामना कर रही है, वहीं इंडिया अलायंस में सीटों के बंटवारे को लेकर और अपने अपने उम्मीदवार उतारने को लेकर ये गठबंधन दरकता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर इंडिया अलायंस इंटैक्ट नहीं रहा तो भाजपा की संभावनाएं ज़्यादा बेहतर होती दिखाई देने लगेंगी। तो अब ये देखना है कि आगे इंडिया अलायंस में क्या कुछ चलता है। पहले चरण के चुनाव के लिए यानी जो 13 नवंबर को मतदान होना है उसके लिए नामांकन का काम आज दोपहर 3 बजे ख़त्म हो रहा है, लेकिन दूसरे चरण के मतदान के लिए 38 सीटें अभी भी हैं। तो ये देखना दिलचस्प होगा कि आरजेडी और माले का क्या रुख रहता है। आप बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए Jan-Man Ki Baat। धन्यवाद, नमस्कार।